वेल्कम बाक टो काउस्तो पवर क्रिकट एकडमी यूट्यूब चैनल तो आज हम बात करेंगे हाउ टो ओर कम डिप्रेशन तो आज मैं बता हूंगा कि कौन-कौन से रीजन्स है या कौन-कौन से चीज़े हैं जिसमें लोग डिप्रेशन में जाते हैं तो सबसे पहले आता है कि चाइड अब्यूज चाइड अब्यूज एक वन ओफ दे बीगेस्ट रीजन है जिसमें लोग डिप्रेशन में जाते हैं मैंने भी एक्स्पीरियंस किया तो एक टाइम में तभी मुझे कुछ पता नहीं तक यह ऐसा कुछ होता है सेकेंड पॉइंड एकडमिक्स आपके स करना है हर एक सिट्वेशन वो कभी सिखाया नहीं जाता है आपके अब अगरिंग में कोई आपको सिखाया नहीं जाते कि क्या करना चाहिए तो वह बहुत लैक करता है और यह आगे मुझे लगता है कि यह आगे एक एकडमी जो स्कूल और कॉलेज है वहाँ पर सिखाना जर बारेज में रांगां होती है तो वह टाइम में डिप्रेरेशन में जाते हैं णेच्स पूइंट इसस्पोड्स अगर आप फेलियर बहुत सारी आती है आपका लाइक of पर्फॉमेंस रहता है आप आप जब आप भी आप बहुत सारे करते हो फिर भी आप टीम में उनको financial help नहीं मिलती है तो वो time में depression में जा सकते हैं तो next point is job अगर आपके पास job नहीं आपके बास नोकरी नहीं है या फिर आपके job में जहां पे भी job जाते हो आपको बहुत का pressure है बारबा pressure आता है या फिर आप बहुत काम गरते हो फिर भी आपका promotion नहीं मिलता है तो आप depression म करते हो तो आप business में आपको किसे ने धोका दिया या फिर business अच्छा नहीं चल रहा है तो वो time में आप depression में जा सकते हो next point is family friends and society तो one of the reason होता है कि यह depression जाने के लिए कि आपके family support नहीं कर रहे है बार बार बोलते रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे society क्या कहेंगे पुरानी mentality है जो बार बार लोग क्या कहेंगे society क्या कहेंगी हमरे गावले क्या कहेंगे family क्या कहेंगी वो बार बार लाते रहते हैं and friends आपको तो फ्रेंड्स आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं आपको जब जरुरूद होती है तो वो टैम में आप सपोर्ट आपको सपोर्ट नहीं करते तो वो टैम में आप डिप्रेशन में जा सकते हो आपके फैमिली में कोई किसी खामरुत्य हो जाता है तो वो टाइम में डिप्रेश में जाते हैं तो अब इसका solution क्या क्या हो सकता है हम उस पर बात करेंगे सो लेश्टा फर्स्ट पॉइंट इस शेर विद यूप क्लोज वन्स आपने सुना ही रहेगा कि दुख बाड़ने से मन हलका हो जाता है आपका बोच कम हो जाता है तो आपको आपके आपके जो भी क्लो है जिन लोग एसे शेक करके रखने रखने क्या है कि अगर को कुछ भी प्रॉबलम में तो आप उनसे शेर कर सकते हो तो यह आपको बहुत हो जाता है जिसके उपर आपको ट्रस्ट है ठीक है तो आप हमेशा आपके दो-तीन सिलेक्ट करके रखो आपके फैमिली मेंबर से आप ये फ्रेंड्स के जो क्लोज है आपके नेक्स सोलीशन है राइट ऑन ये बुक तो यह क्यों बोल रहा है जैसे कि हम डायरी बनाते हैं आपको कुछ भी कुछ भी जैसे डिप्रेशन जो होते पॉइंट्स होते वह मैंने कहा था जो भी नेगेडिव चीज है आप भूप में लिखो एक बार आप पूरे लिख लोगे तो आपको पता चलेगा आपके दिमाग से जो भी बोश्ता वो हलका हो जाता है यह मैंने भी आप भी ट्राइक करके देखो यह बहुत इंपोर्डन चीज है थर्ड पॉइंट इस कनवर्जेशन टॉक टू इच अदर अगर आपका किसी के साथ भी जगडा हो जाता है या मिसंडर्स्टेंडिंग हो जाती है कुछ भी बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम हो जाते कि में प्र यह जब भी जगडा होता है टाय करो वोल्य टाइम सॉल करने तो उससे क्या होता कि आपका मिसंडर्स्टेंडिंग दूर हो जाता है और आपके रिलेशन्शिप प्रॉब्लम होने के चांसेश बहुत कम हो जाते हैं और सॉल हो जाते हैं नेक्स सोलूशन इस मेडिटेशन औ Swannain Pranayan तो इससे के होता कि आपके बोडी काम हो जाती है और अगर यह आप पहले से हमें करते हो तो आपका जो डिप्रेशन में जाने का चांसेश बहुत कम रहता है एकर आप डिप्रेशन में जाते हो तो यह आप करोगे तो आपको तो Champions helped करे जो breathing exercises होते हैं आप किसी से सीख के वो कर सकते हो तो जिससे क्या होगा आपके thoughts process जब आप प्रानायम करते हैं तो आपके thoughts बार बार आपको तकलीर देते हैं वो कम हो जाते हैं तो यह आपको उसमें help करेगा next solution is have a break अगर आपने देखा है sportsman या जो भी especially sportsman और जो business में बार बार जो काम करते हैं mentally ठंक जाते हैं उनके लिए है कि आप holidays के लिए जा सकते हो अगर आप religious person हो तो कोई temple दूसरे स्टेट के टेमपल्स या अगर दरगा चर्च में जा सकते हो अगर आपको कोई destination फेवरेट डेस्टिनेशन आप हो आप जा सकते हो नए चीज़े देखने मिलेगी आप मेंटली रिकावर हो जाते हो तो यह बहुत इंपोर्टन चीज़े मेंटली रिकावर होना अब आप देखते हो हमेशा सोशल मेडिया या फिर निउस चैनल में बहुत सारे नेगेटीव चीज़े देखते हैं और उनको टी आरपी जादा मिलती है हमें वही चीज़ पसंद आ जाती है तो वह लोग वही दिखाएंगे अगर हम यह चीज़े नहीं देखे तो वह देखोगे वह आपको मिलते जाएगा अगर आप नेगेटीव चीज़े देखोगे तो आपको नेगेटीव चीज़े मिलेंगी तो इसलिए कभी भी ट्राय करना कि पॉजिटिव चीज़े देखे जो भी है पॉजिटिव आपके लाइफ में आपके करियर में अगर आपको बिजनेश्में बना है तो आपके घर में बड़े-बड़े बिजनेश्में जो gorgeous गःओ मुंबई से स्टेट अलग-अलग स्टेट के प्लेस देस्में में मुंबई का लोगो लगा आज़ा आपको यहाला देख होगे कि मुझे यह यह चीज़ करना है तो आपका माइंड से आपको गोल पर ध्यान रहता है अगर आप नेगेटिव चीज़ा देखो कि आपका माइंड उदर जाता है जैसे में बच्पन में बहुत डबली डबली देखता गाता वो टाम मेरे दिम्मा में सीव सब को पकड़ के मार नहीं था तो आप लोग जो रिलिजियस बहुत रिलिजियस होते हो एक दुसरे के ऊपर जगड़ते हैं तो आपको वही करना है कि वह सब आवाइड करना है जैसे हम आप आपका जो कोई भी दोस्ते हिंदु मुस्लिम में कभी जगड़ा नहीं होता तो इसके वह जो भी चीज़े दिखा आते हैं उसके वह जगड़ा हो सकता है तो हमारा माइंड सेट वैसा रहता है तो आपको पॉजटिव चीज़े देखना जरूरी है नेक्स्ट इस अपरिंगिंग अपरिंगिंग बहुत इंपोर्टन रहता है इनके सब सेक्शन हरस्मेंट अगर माबाब अपने बेटों को पता है कि लड़किवों को बूरी नbnजर से ना देखे बहुत सारे लड़के बूरी नदर से देखते हैं किसी अपनी भे नर्मा अंप किसी गंधी नजर से देख्के तो अच्छा नहीं लगता है तो उन्हें खुच समधना चाहिए कि किसी किसी दूसरे लड़कि को हम जब बूरी नजर से देखते हैं वो कि किसी की मा या भेन हो सकती है तो ये ये चीज वहाँ पर ही जब आप सीखोगे तो ये जो सेक्षन हरेस्मेंट होने के चांसेंद बहुत कम हो जाते हैं कोई भी ऐसे बात करते हैं कोई गंदी-गंदी बाते करते हैं कोई लड़कियों के बार होनी नहीं चाहिए तब से मेरे दोस्त और हम यह सब बातें एक साथ नहीं करतें और आपको भी यही गुजारिश है कि आप भी अपने दोस्तों के साथ जब कोई वे ऐसे बातें करेंगे तो ट्राइ कीजिए कि यह सब ना हो तो ही हमारे देश में सेक्शनल हरेस्मेंट की केस बहुत कमाएंगे और इवन लड़कियों को भी रिक्वेस्ट है कि जो भी वो लोग फेक किसी के ओपर केस करेंगे कि कुछ कोई सेक्शनल हरेस्मेंट नहीं करतें तो भी जब परदिस्ती का केस बनातें वो भी मत कीजे क्योंकि लड़कों के करियर खतम हो जाते हैं उसमें कोई उन्हें नोकरी नहीं देता तो आप यही चीज देखें और जब दोनों ऐसे करेंगे तो हमारा देश सेक्शल हरेस्मेंट से मुक्त हो सकता है ट्राइ कीजिए यह वीडियो सबको शेर करें और जितने से जितने हो सके उतना शेर कीजिए क्योंकि यह वीडियो बहुत है या आपको depression से बचा सकता है या आपको sexual harassment से बचा सकता है तो इसकी वी अगर आप sexual harassment ना करो तो आपके ऊपर कोई charges भी निल लगेगा तो indirectly ये आपके लिए ही फाइदा है तो last and best solution is you कि हमारे life में हम कोई भी चीज़े होती हैं हम flow में जाते हैं तो हम यह सब कोई भी चीजे होती है उसके लिए प्रिपेर नहीं होती, तो हमें यह प्रिपेर होना जरूरी है, हमें बहुत लोग सिखाते हैं तो हमें खुच से यह बात जुछ करता है, बहुत घराब सब चीज है तो यह मुझे लगता है कि जो भी लोग इस डिप्रेशन से जा रहे हैं उनको यह मेशेज यह वीडियो मिले और उनको मालूम पढ़े कि क्या क्या चीज़े होती है अगर आप प्रिपेर करते हो तो डिप्रेशन में जाने का चांसे स्कम होता है क्योंकि आपको प इंप्रेशन में चले जाते है पर इंपोर्डन तीन कि इस आप कितना जल्दी ओवरकम हो सकते हो डिप्रेशन के यह बहुत डिफिकल्ट टाइम रहता है जितना जल्दी आप ओवरकम करें उथना अच्छा रहता है क्योंकि दुसरों के वज़े से हम खुद को क्यों तकलिर दे, तो you are the responsible of your own life, you have to enjoy, आपको life enjoy करना है, और अगर आप enjoy ने करोगे, तो आप depression में जा सकते हो, तो please enjoy your life and stay away from negativity, जाते जाते एक शेर अर्स करता हूँ, कुछ तो लोग कहेंगे, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम कहना छोड़ो उन बेकर बातों को, लोगों को घास क्यों देना